Hello everyone, welcome to day eight of our trading series one day one trade. Although अब इस trading series में मैंने बहुत सारे चेंजेस कर लिए हैं, जैसे स्टार्टिंग में मैं option बाइंग में एक ट्रेड लेता था, पर अब मैं option सेलिंग का ट्रेड लेने लगा हूँ और एक ट्रेड लेने की बजाय मैं मल्टीपल ट्रेड भी लेने लगा हूँ। जैसे आज ही मैंने तीन ट्रेड लिए, पर ऑल्दो मैं ज़्यादा ट्रेड लेता हूँ पर मेरा स्टॉप लॉस जो स्टार्टिंग में मेरा मैक्सिमम लॉस रहता था डे का, उतना मैक्सिमम लॉस अभी भी मेरा उतना ही रहता है। अगर एक ही ट्रेड में मेरा उतना लॉस हो जाता है तो उस दिन मैं trading बंद कर देता हूँ। तो आज मैंने तीन ट्रेड लिए थे option सेलिंग में, तीनों ट्रेड मैंने एक दो ट्रेड निफ्टी में लिए थे और एक ट्रेड बैंक निफ्टी में लिया था। आज मेरा टोटल ट्वेल्व हंड्रेड का प्रॉफिट हुआ है। तो चलिए देखते हैं चार्ट पे कि मैंने क्या एनालिसिस करके पोजीशन ली थी। तो चलिए आज का हम अपना trading देखते हैं, मैंने किस लॉजिक को देखते हुए आज का ट्रेड लिया था। तो आज मार्केट इस तरफ खुला था और आज का मार्केट बहुत ही वॉलेटाइल था। पहले नीचे गया, ऊपर गया, नीचे आया, ऊपर गया, फिर नीचे आया और एक बहुत ही साइडवेज टाइप का मार्केट था। तो मैंने पहला ट्रेड लिया था। पहला ट्रेड मेरे को ये इस मेरे को लगा ये डे डे हाई है और ये लोअर लोज बना रहा था। तो मेरे को इस कैंडल के बाद ये रेड कैंडल के के इस पार्ट में कहीं option को कॉल option को सेल करना था, पर ये दोनों कैंडल बहुत तेज़ी से बन गई और मेरे को option पोजीशन लेने का टाइम नहीं मिला। इसीलिए जब ये ये एक ग्रीन कैंडल बन के रिट्रेसमेंट आया तो इस रिट्रेसमेंट पे मैंने पोजीशन बनाई और ये मेरी पोजीशन थोड़े मेरे फेवर में गई, लेकिन उसके बाद मेरा स्टॉप लॉस हिट हो गया। लेकिन मैंने स्टॉप लॉस का वेट नहीं करा, स्टॉप लॉस मेरा इसके ऊपर था लेकिन मैंने स्टॉप लॉस का वेट नहीं करा और जैसे ही ये रिवर्सल दिखने लगा मेरे को, मैंने अपना पोजीशन कट कर दिया। तो ये अप्रॉक्सीमेटली मेरा ब्रेक इवन पे पोजीशन था। उसके बाद सेकंड पोजीशन मैंने बैंक निफ्टी पे लिया था। ऑल्सो ये बैंक निफ्टी का ये ब्रेकआउट दिख गया था, इसीलिए मैंने वो पोजीशन को कट कर दिया और ये बैंक निफ्टी ने ब्रेकआउट दिया। तो इस ब्रेकआउट पे मैंने एक पोजीशन लिया और ये एक बहुत ही अच्छा मूव मिला, लेकिन इसने भी मेरा मैंने सोचा था ये थर्टी थ्री सिक्स हंड्रेड तक जाएगा, लेकिन ये रिवर्स कर गया और इसीलिए मैंने इसको प्रॉफिट में ही निकाल लिया था। टेन ट्वेंटी पॉइंट्स के प्रॉफिट में निकाला था, अप्रॉक्सीमेटली फाइव हंड्रेड के प्रॉफिट पे। तो उसके बाद थर्ड पोजीशन जो मैंने लिया था वो फिर निफ्टी में लिया था। और क्योंकि इन दो पोजीशन के बाद भी मैं स्लाइटली पॉजिटिव था, इसीलिए मैंने एक थर्ड पोजीशन भी लिया, क्योंकि मेरा एक प्रॉपर स्टॉप लॉस बुक नहीं हुआ था। इसके बाद जो थर्ड पोजीशन लिया वो जैसे ही इसने दो ये ये लेवल बार बार एक रेजिस्टेंस की तरह काम कर रहा था, जैसे इसने ब्रेकआउट दिया और ये वापस नीचे आ गया, फॉल्स ब्रेकआउट लगा मेरे को और मैंने इस कैंडल पे पोजीशन बनाई, मेरा स्टॉप लॉस इसके ऊपर था। उसके बाद मार्केट थोड़ा साइडवेज गया और एक बहुत अच्छा फॉल आया। तो फाइनली आज के सारे ट्रेड मिला के मेरा आज का प्रॉफिट ट्वेल्व हंड्रेड रुपीज़ का है, twelve hundred twenty two. So this was my position. Although मैंने तीन ट्रेड लिए, लेकिन दो ट्रेड पहले के मैंने ब्रेक इवन पे ही एग्जिट कर दिए थे, स्टॉप लॉस का वेट नहीं करा था, इसीलिए थर्ड थर्ड ट्रेड मैंने प्रॉपर लिया, मैंने प्रॉपर स्टॉप लॉस लगा लिया था। मैंने सोचा था या तो अब स्टॉप लॉस हिट होगा या टारगेट, और फाइनली मेरा ट्वेल्व हंड्रेड का प्रॉफिट हुआ आज। तो this was all for this video. आज मेरा बारह सौ का प्रॉफिट हुआ और मैंने तीन ट्रेड लिए थे। Hope you are enjoying this series. अभी इस सीरीज पे बहुत ही कम व्यूज आ रहे हैं और हमारे चैनल के सब्सक्राइबर भी बहुत कम है। So if you are a random viewer viewing this video, please subscribe to the channel, also share it with your friends.